स्टूडेंट्स, मैं इंजीनियर देवेंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं YouTube channel the online study में। इस वीडियो में हम लोग आईटीआई परीक्षा जो नवंबर 2020 से शुरू होने वाली है के बारे में लेटेस्ट न्यूज़ जो भी है उस पर चर्चा करने वाले हैं। तो जो स्टूडेंट्स अभी तक इस YouTube channel the online study को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कर दें। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। पहला टॉपिक ये कि आईटीआई की परीक्षा कब से शुरू होगी। दूसरा टॉपिक ये चर्चा करेंगे कि ये परीक्षा जो होने वाली है वो परीक्षा ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी। उसके बाद से ये चर्चा कर लेंगे कि आईटीआई का 1st year में जो स्टूडेंट्स हैं उनका एग्ज़ाम कब से शुरू होगा। उसके बाद से 2nd year में जो स्टूडेंट्स हैं उनका एग्ज़ाम कब से शुरू होगा। उसके बाद से ये चर्चा करेंगे कि परीक्षा के लिए एग्ज़ाम सेंटर कहाँ बनाए, कहाँ बनाए जाएंगे। जो आप लोगों के एग्ज़ाम सेंटर है जहाँ पर आप लोग एग्ज़ाम जा कर के अपना देंगे वो सेंटर कहाँ पर बनाए जाएंगे, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। उसके बाद से जो टाइम टेबल आया हुआ है वहाँ से डीजीटी की तरफ से, directorate general of train, training के तरफ से, डीजीटी भारत सरकार की तरफ से जो टाइम टेबल आया हुआ है आईटीआई के परीक्षा शेड्यूल, उस पर उसको भी देखेंगे, उस पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला पॉइंट, आईटीआई की परीक्षा कब से शुरू होगी? तो आपने पहले भी देख लिया होगा कि आईटीआई की परीक्षा जो है 23 नवंबर 2020 से शुरू होने वाली है। इसके बाद से बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था, इससे पहले एक वीडियो में बनाया था इसी पर, तो उसमें बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर परीक्षा ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी। तो ये जान लीजिए कि कुछ सब्जेक्ट की परीक्षाएं ऑनलाइन होंगी और कुछ सब्जेक्ट की परीक्षाएं ऑफलाइन होंगी। जैसे प्रैक्टिकल का जो एग्ज़ाम होता था हर बार, अ, हमेशा ही ऑफलाइन होता है, आप यानी कि आपके सेंटर पे होता है, ठीक है। तो इस बार भी प्रैक्टिकल ऑफलाइन ही होगा क्योंकि वो ऑनलाइन पॉसिबल नहीं है। उसी तरीके से ड्राइंग का पेपर, ड्राइंग का पेपर भी ऑफलाइन होगा क्योंकि ड्राइंग में बनाने के लिए आता है, स्केच करने के लिए आता है, पेंसिल से स्केच करने के लिए आता है, ड्रॉ करने के लिए आता है, तो उसका भी पेपर ऑफलाइन, सॉरी ऑनलाइन संभव नहीं है, इसलिए उसका भी पेपर ऑफलाइन होने वाला है। बाकी जो आपके ट्रेड थियरी का पेपर है और एम्प्लॉयबिलिटी का पेपर है, उसके बाद से वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का पेपर है, ऐसे पेपर यानी कि थियरी, आपका जो ट्रेड थियरी है वो थ्योरी का पेपर, सैद्धांतिक पेपर, मैथ का पेपर यानी गणित, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस, उसके बाद से एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, ऐसे पेपर जो है ऑनलाइन होंगे। अब तक जो डीजीटी और निदेशालय से, डायरेक्टरेट से जो निर्देश आए हैं, जो आदेश आए हैं, उसके अनुसार ये परीक्षाएँ ऑनलाइन कराई जानी है। तो इसके लिए ऑनलाइन परीक्षा की तैयारी करने के लिए आप सभी लोगों ने, मैं आशा करता हूं कि निमी मॉक टेस्ट एक जो आया हुआ है डीजीटी की तरफ से, उसको वो एक ऐप आया आया था, उसको आप लोगों ने अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया होगा और उस पर आप लोग अपना मॉक टेस्ट दे रहे होंगे। निमी मॉक टेस्ट इसलिए भी ए, उस पर अपना प्रैक्टिस करना ज़रूरी है क्योंकि उसमें जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं, जो मॉक टेस्ट दिए हुए हैं, उसी में से आपके जो रियल में टेस्ट, जो रियल में एग्जाम्स होंगे, ऑनलाइन एग्जाम, उसी में से वो क्वेश्चन आने हैं और उसी पैटर्न पे आने हैं। तो ऊपर में राइट हैंड साइड में यहाँ पर निमी मॉक टेस्ट पे कैसे अपना रजिस्ट्रेशन करें और कैसे वहाँ पे जाके मॉक टेस्ट दें, यहाँ पे एक लिंक आपको आपके लिए आ रहा होगा। तो इस लिंक को क्लिक करके आप निमी मॉक टेस्ट पे यदि रजिस्ट्रेशन नहीं किए और मॉक टेस्ट नहीं दिए हैं तो ये देख लेंगे कि कैसे रजिस्ट्रेशन करना और कैसे मॉक टेस्ट देना है, तथा इस वीडियो के अंत में भी उसका एक लिंक मैं दे दूंगा। <clears throat> तो चलिए, अब ये तो ये बात हुई। अब तीसरा जो ये पॉइंट मैं लिखा हुआ हूँ कि 1st year का एग्जाम कब से शुरू होगा, इसमें बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन है कि जो 1st year में है क्या उनका एग्जाम होगा या नहीं होगा। तो एक चीज़ अभी ध्यान से सुनिए, जो स्टूडेंट्स 2019 में एडमिशन लिए हैं और उनके कोर्स की अवधि एक वर्ष है, यानी कि उनकी आईटीआई एक वर्ष में समाप्त हो जाएगी, जैसे वेल्डर है, स्टेनोग्राफी है, स्विमिंग टेक्नोलॉजी है, इस तरीके के जो ट्रेड्स हैं कि जो एक वर्ष में ही, एक वर्ष के अंदर ही समाप्त हो जाते हैं, उनकी, उनका कोर्स ड्यूरेशन यानी कि कोर्स अवधि जो है एक वर्ष की होती है, उनका एग्जाम होगा। ठीक, यानी कि जो फाइनल ईयर में है, 1st year में तो है लेकिन वो फाइनल ईयर में भी है, उनका कोर्स का अवधि एक साल का ही है, तो उनका एग्जाम होगा। ठीक, 100% होगा। और बाकी जो 2019 में ही एडमिशन लिए हैं और द्विवार्षिक में लिए हैं, यानी कि इलेक्ट्रीशियन में लिए हैं, चाहे फिटर में लिए हैं, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स में लिए हैं, इस टाइप के जो दो वर्ष में, जिनका मतलब आईटीआई दो साल में कंप्लीट होगा और वो 1st year में है, ठीक है, तो उनका एग्जाम का भी कोई शेड्यूल नहीं आया है। उनको सेकेंड ईयर में प्रमोट किया जा रहा है किस बेसिस पे, तो आपके सेशनल के, आप लोगों के आईटीआई में, आपके इंस्टीट्यूट में सेशनल्स हो रहे होंगे, क्योंकि हम जहां पर हैं वहां पर सेशनल्स स्टार्ट हो गए हैं। तो सेशनल लेने के लिए आपके फोरमैन साहब लोग आ रहे होंगे, तीन चार लोगों की एक कमेटी आती है, उसमें आपके टीचर रहते हैं, मैथ के टीचर रहते हैं, ड्राइंग के टीचर रहते हैं और एक दो फोरमैन साहब लोग रहते हैं। वो लोग आ करके आप लोगों का सेशनल लेते हैं। उस सेशनल के आधार पर उस जो इंटरनल असेसमेंट होता है उसके आधार पर आप लोगों को सेकेंड ईयर में प्रमोट कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ अब क्लियर हो गई। इसके बारे में अब कोई कमेंट में नहीं पूछेगा कि सर हम 1st year में हैं तो हमारा एग्जाम होगा कि नहीं होगा। सीधा सीधी बात है कि जिनका द्विवर्षिक का द्वि, जिनका आईटीआई जो है 2 साल में कंप्लीट होगा, जिनका आईटीआई 2 साल में कंप्लीट होगा और वो अभी 1st year में है, यानी कि 2019 में एडमिशन लिए थे और उनका आईटीआई का कोर्स 2 साल में कंप्लीट होगा, तो उनका एग्ज़ाम अभी, एग्ज़ाम का कोई शेड्यूल अभी नहीं आया है, ठीक है। और जो 2019 में ही एडमिशन लिए थे और उनका आईटीआई का कोर्स 1 साल का ही है, जैसे अभी मैं बताया वेल्डर है, स्टेनोग्राफी है, स्विमिंग टेक्नोलॉजी है, ठीक है, तो इन लोगों का एग्ज़ाम होगा। तो अच्छे से अभी आप ये बात समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं कि सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम कब से शुरू होगा। तो सेकेंड ईयर यानी कि जो ऑलरेडी फाइनल ईयर में आ चुके हैं, ठीक है, सेकेंड ईयर में आ गए हैं, उनके लिए ये शेड्यूल आया हुआ है कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है 23 नवंबर से शुरू होने वाले हैं। सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम जो है 23 नवंबर से शुरू होने वाले हैं, यानी कि फाइनल ईयर में जो भी स्टूडेंट्स आ गए उनके एग्ज़ाम जो है 23 नवंबर से शुरू होने वाले हैं। अब उसके बाद से कौन सा पॉइंट है, तो परीक्षा के लिए एग्ज़ाम सेंटर कहाँ बनाया जाएगा। तो परीक्षा के लिए एग्ज़ाम सेंटर अभी तक जो ऑर्डर आया हुआ है निदेशालय से चाहे डीजेटी से, वो ये है कि प्रैक्टिकल का और इंजीनियरिंग ड्राइंग का जो एग्ज़ाम सेंटर होगा वो सेल्फ सेंटर बनाया जाएगा, यानी कि स्वकेंद्र होगा। यानी कि आप जहाँ पर ट्रेनिंग ले रहे हैं, आपका जहाँ पर एडमिशन है, वहीं पर इंजीनियरिंग ड्राइंग का और प्रैक्टिकल का सेंटर बनाया जाएगा। आप लोग वहीं पे इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का पेपर आप लोग देंगे। तो चलिए अभी देख लेते हैं उसका एग्ज़ाम का टाइम टेबल क्या है। तो ये एग्ज़ाम का टाइम टेबल है, यहाँ पे देख लीजिए, वही बात लिखा हुआ है कि annual examination trainee admitted in August 2018 and August 2019 first year course, यानी कि जिनका एडमिशन अगस्त 2018 में हुआ था तथा ऐसे स्टूडेंट जिनका अगस्त 2019 में हुआ था और एक साल का ही कोर्स है, उन्हीं के लिए ये टाइम शेड्यूल आया हुआ है। तो इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, इसका पहले भी मैं बता दिया हूँ कि किसका किसका एग्जाम होना है, यानी कि 23 से ग्यारह दो हज़ार बीस से जो 1st year का है, यानी कि जिनका एक वर्ष का केवल कोर्स है, उनका इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर होगा, ठीक, यदि इंजीनियरिंग ड्राइंग उनमें पढ़ाया जाता है तो। उसके बाद से ढाई बजे से ये 2nd year का पेपर होगा, ठीक है, जो इंजीनियरिंग ड्राइंग का, आ, पेपर होगा 2nd year का, कितने बजे से? ढाई बजे से। ये किसके होगा? यानी कि जिनका आईटीआई 2 साल में कंप्लीट होता है, जैसे फिटर है, इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक है, एमएमवी है, इस टाइप के जो आईटीआई के कोर्सेस हैं जो 2 साल में कंप्लीट होते हैं, उनका जो है ढाई बजे से पेपर होगा इंजीनियरिंग ड्राइंग का, ठीक। उसके बाद से जो ये साढ़े नौ बजे से पेपर है 1st year का, वो ट्रेड प्रैक्टिकल, यानी कि आपके ट्रेड से संबंधित जिस ट्रेड से भी आप आईटीआई कर रहे हैं और वो एक साल में कंप्लीट हो रही है, तो उसका प्रैक्टिकल जो है 25, 26 और 27 में होगा। उसके बाद से ये 28, 1 और 2 में ट्रेड प्रैक्टिकल होगा, जो दो द्विवर्षीय आईटीआई है, यानी कि जो फाइनल ईयर में है। तो आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा और मैं ये समझता हूँ कि आप लोगों को कमेंट करके पूछने की अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बावजूद भी यदि कोई ऐसा टेक्निकल टर्म छूट गया है हमसे बताने में, तो आप लोग ज़रूर कमेंट में पूछिएगा, हम बताने का कोशिश करेंगे। धन्यवाद।